हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी चैनल पर दोस्तों आज मेरे पास है वीबो का वाई 21 मॉडल वीबो वी 211 इसमें एफ आर्पी यानि गूगल एकाउंट लॉक लगा हुआ है और ये एंड्रॉइड वर्जिन 12 पर रंद कर रहा है दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो कि यहां से आगे नहीं जाएगा क्योंकि यहां पर हमें अपना एकाउंट पता नहीं है तो हम इसे setting for reading से भी on कर सकते हो यहां से भी यहां से भी या आप volume plus और minus मतलब plus और minus इन दोनों कीश को एक साथ press and hold मतलब hold करके रखेंगे तो हमारा talkback enable हो जाएगा तो हम अपना volume plus और minus को hold करके रखेंगे यह आप देख सकते हैं एक notification आया है turn on कर लेंगे यहां पर फिर दुबारा से वही दोनों कीश ठीक है फिर से इसको एक साथ press करेंगे और अब आप देख सकते हैं हमारा talkback mode on हो गया है ठीक अब यहां पर दोस्तों जो green circle है इसके अंदर हम ultiail press करेंगे इस तरह से ठीक है ultiail बनाया यहां permission आएगा उपर वाले पर double click करेंगे ठीक है दो बार click करेंगे इस पर और यहां use wise command है यहां पर touch करके फिर double click करेंगे और assistant बोलेंगे ठीक है double click करके assistant बोलेंगे assistant देखिए अब हमारा assistant open हो गया हमें इस keyboard वाले option पर इस पर double click कर लेना है ठीक है अब इसके बाद हमें talkback off करना है volume plus और minus दोनों की इसको एक साथ फिर से प्रेस करेंगे और यह हमारा talkback off हो गया यह notification आ चुका है नीचे आप देख सकते हैं अब हमें करना क्या है यहां पर हम लिखेंगे गूगल ठीक है जी डबल ओ जी एल ए गूगल लिखा और यहां next किया अब यहां जी का बॉक्स है ना इस जी वाले बॉक्स पर क्लिक करेंगे और उपर जो माइक का option है माइक जो माइक का icon है इस पर हम क्लिक करेंगे और open YouTube बोलेंगे open YouTube यह open नहीं हुए दोस्तों तो हम क्या करेंगे keyboard पर क्लिक कर लेते हैं और यहां पर लिखेंगे open YouTube यह आ गया ना open YouTube लिखेंगे तैसे open YouTube आ जाएगा क्लिक कर लेंगे हमारा YouTube ओपन हो जाएगा उसके बाद account का जो icon है उपर account के icon पर हमें क्लिक करना है यहां account के option पर हमें क्लिक कर लेना है फिर setting आएगा यह देखें setting पर क्लिक करना है about पर क्लिक करेंगे YouTube term of service पर क्लिक करके हम इंटर कर जाएंगे Chrome ब्राउजर में यहां पर accept कर लेंगे no thanks और ब्राउजर में आके हमें लिखना है VNROM यहां लिखेंगे हम VNROM यहां आगे VNROM बाइपास इस पर क्लिक कर लेंगे और first link पर क्लिक करेंगे और हम इंटर कर जाएंगे VNROM के official website पर और यहां पर आने के बाद हम सीधे अपने सेटिंग में इंटर करेंगे सेटिंग पर क्लिक कर लेंगे तो हम इंटर कर जाएंगे अपने डिवाइस के सेटिंग में अब यहां पर हम पहला ट्रिक यहां आपको मैं फस्ट इसका model चेक करवा देता हूं देख सकते हैं आई 21 और एंड्रोइड वर्जिन 12 पर यह रन कर रहा है ठीक है 21 11 बैट करेंगे और हम आज आएंगे सिस्टम में तो यहां से नहीं होगा बैट करते हैं शॉर्ट कर टेंड एक्सेसबिल्टी इस पर आएंगे और इजी टेच है ना इस पर क्लिक करेंगे और इसको एजी टेच वाले को आउन कर लेंगे और यहां पर हम कस्टमाइज मीनू यह आप देख सकते हों यहां कस्टमाइज मीनू है इस पर क्लिक करेंगे और यहां प्लस पर क्लिक करके हम WI APP STORE एड़ करेंगे इसमें पहले हमको चेक करना है वी एप इस्टोर यहां पे है या नहीं है तो आप देख सकते हों यहां पे वी एप इस्टोर नहीं दिख रहा है नहीं है दोस्तों तो यह ट्रिक तो हमारा काम नहीं करेगा क्योंकि यहां वी एप इस्टोर नहीं है तो अब हमें back आना है कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों हम दूसरा trick का try करेंगे तो हम easy test को off कर देंगे back आएंगे और यहाँ back आने के बाद फिर से back करेंगे जी हम back करते हैं उसके बाद अब हम आ जाएंगे अब आ जाएंगे हम system में और यहाँ पर नीचे है phone clone यहाँ आप देख सकते हैं phone clone इस पर click करेंगे और यहाँ पर check लगाएंगे agree कर लेंगे ठीक है agree किया अब यहाँ पर हमें एक दूसरे device की जरूत पड़ेगी जिसमें हमें play store से दो application डाउनलोड करनी होगी एक तो easy share और दूसरा activity manager ठीक है तो यह आपको दोनों अपने play store से डाउनलोड करके अपनी device दूसरे device में रख लेना है ठीक है दोस्तों तो अब यहाँ पर आपको करना क्या है new phone पर click करेंगे इस device में new phone पर click करने के बाद सारा permission हम allow करेंगे ठीक है दोस्तों यहाँ पर सारा permission allow किया यह आप देख सकते हैं यहाँ पर search जो scanner है हमारा scanner open हो गया अब हम दूसरा device यहाँ दिखाते हैं आपको दूसरे device में यहाँ पर आप देख सकते हो phone clone पर आएंगे हम easy share open है phone clone में आएंगे फिर old device ठीक है यह हमारा old device है तो old device पर आएंगे permission allow दे देंगे ठीक है और फिर old phone पर आएंगे फिर से यहाँ सारा permission allow करेंगे यहाँ देख सकते हैं एक barcode आगया है हमारे सामने अब इसी barcode को इसके सामने लाके scan करेंगे यह scan करके connect हो रहा है दोस्तों देख सकते हैं connect हो गया दोनों न अब इसमें देखिए set now करके आगया set now पर क्लिक करेंगे और यहाँ phone clone है न phone clone पर क्लिक करेंगे इसका permission allow दे देंगे फिर नीचे easy share है इसका भी permission allow देंगे तीसरा भी हम check कर लेंगे अब यहाँ पर allow सारा allow हो गया यहाँ पर और किसी बेस इनी दोनों को permission allow करना था फिर got it कर देंगे allow करेंगे allow मतलब सारा permission हमें allow देना है यहाँ ठीक है अब आप देख सकते हैं हमारे device का सारा data दोस्तों सारा data इसमें आ गया ठीक अब हमें करना क्या है हमें सारा data तो वहाँ transfer करना नहीं है तो हम सभी को uncheck कर लेंगे सारा uncheck हो गया अब सिर्फ check लगाएंगे application पे और application पे click करके यहाँ पर activity manager है न इसको छोड़के सारा uncheck कर लेंगे एक साथ कर लेते हैं यहाँ check लगाया, uncheck किया activity manager पे check लगाया ठीक है, सिर्फ activity manager पे check लगाया दोस्तों फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, ok कर देंगे फिर start phone clone इस पे click कर लेंगे यहाँ पर हमारा finger पूछ रहा है दोस्तों तो हम यहाँ पर अपना finger phone clone, जी हाँ यहाँ पर ok कर लेंगे ठीक है, ok और यहाँ पर permission allowed यह हमारा हो गया, done ठीक है, यह हमारा transfer हो गया वहाँ पर ठीक, अब हम यहाँ जो watch जैसा बना है ऊपर corner पर watch पे click करेंगे और फिर application पे click करेंगे इसको open कर लेंगे अब इस device का काम हमारा खतम है दोस्तों, ठीक है, done किया, back कर दिया इस device का काम खतम, अब यहाँ activity manager आप देख सकते हो open है हमारा, search पर click करेंगे, search पर click करने के बाद यहाँ आँ लिखेंगे factory F A C, यह आगया factory test, ठीक है इस पर click करेंगे, और यहाँ पर है engineering test, इस पर click कर लेंगे engineering test पर click करके हम आ जाएंगे third option पर, third पर, यहाँ third वाले पर click करेंगे और लिखा है back to home, इस पर click करेंगे और initialize to English, इस पर click करेंगे और यह हमारा bypass complete हो गया दोस्तों तो दोस्तों, वीडियो जरा भी helpful होगा दोस्तों, तो please चैनल को subscribe, वीडियो को like कर देना भी या ठीक है, यह आप देख सकते हो हमारा device ready है तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए जैहन जैभारत, वन्दे बात्रम कर दा है हम घ्याँ करते है कर दोस्तों कर दोस्तों